अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema. I welcome back with another video of Capital Smart City. आज की इस वीडियो में जो capital smart city में मुझसे सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है वो ये है कि capital smart city में अगर आपको लोकेशन चूजिंग को देखना हो तो आप किन ऑप्शंस को प्रेफरेंस पर रखें और किन ऑप्शंस को लीस्ट प्रेफरेंस पर रखें अपने प्लॉट की लोकेशन चूजिंग के लिए। तो सबसे पहले उन मेम्बरान को जिन्होंने प्लॉट बाय किए थे 2018 2019 में, तो उनके लिए ट्वेंटी फरवरी तक का टाइम है, तो अपने प्लॉट की लोकेशन चूज़ कर सकते हैं। तो I would suggest them कि आप अपने प्लॉट की लोकेशन चूजिंग को दो पार्ट में डिवाइड करें। दो पार्ट में डिवाइड करने का मकसद है वो ये है कि एक पार्ट है कि अगर आपने प्योरली प्लॉट को मेंटेन करना है फॉर लिविंग पर्पस और बाद में उस पर कंस्ट्रक्शन करनी है और उसको एंड तक लेके चलना है। ये मैं स्पेसिफिकली ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से मुखातिब हूँ जिन्होंने प्लॉट बाय कर रखा है लेकिन आज तक वो प्लॉट देखा नहीं है ज़मीन पे, तो उनके लिए ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये पॉइंट्स उनके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं अगर वो उसको कंसिडर करें तो। अच्छा, इसमें यह आता है कि आपने प्लॉट को मेंटेन करना है for end user point of view, आपने कंस्ट्रक्शन करनी है, उसको लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से मेंटेन करना है, तो उसके लिए आपके पास क्या ऑप्शंस हैं। दूसरा ऑप्शन आपके पास यह आता है कि आपने प्लॉट को कल को एज सुन एज पॉसिबल उसकी अच्छी कीमत मिलती है, अच्छा रेट मिलता है आपको, अच्छा प्रॉफिट मिलता है, आपने उसको डाइल्यूट करना है। तो किन प्लॉट को रखें तो एलिवेशन के हिसाब से लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से वो बेहतरीन प्लॉट हैं, और किन प्लॉट को रखें तो वो सेलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे अच्छे प्लॉट हैं, सबसे बेहतर प्लॉट हैं। अब आता है जी पहला पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से प्लॉट कौन से बेहतर हैं। Capital smart city में लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से अगर प्लॉट की बात की जाए तो आप मेक श्योर करें कि आपके प्लॉट में दो तीन चीज़ें जो मस्ट टिक करते हैं कुछ बॉक्सेस, तो आप उसको प्लॉट को लोकेशन को लिविंग के लिए तब सिलेक्ट करें। नंबर वन कि आप मेक श्योर करें कि आपका प्लॉट किसी ऐसी जगह पे ना हो जिसके आसपास सराउंडिंग में कोई हाई राइज कमर्शियल हो, और हाई राइज कमर्शियल का आपको जो नेगेटिव पॉइंट आएगा वो ये आएगा कि आपके घर की प्राइवेसी कंसर्न्स के बहुत ज़्यादा इश्यूज आते हैं। अगर एक बिल्डिंग है ग्राउंड प्लस ट्वेंटी की और आपका घर है ग्राउंड प्लस वन का, तो ऊपर जो अपार्टमेंट है ग्राउंड प्लस टू से ऊपर जितने लोग बैठे हैं वो आपके घर में डायरेक्टली देख सकते हैं, तो प्राइवेसी इश्यूज आते हैं। इस चीज़ को लाजमी मद्देनजर रखें। सेकंड इज कि मेक श्योर करें कि आपका प्लॉट जो है या जो चूज़ करें आपका प्लॉट वो किसी ऐसी रशी जगह पे ना हो कि जहाँ से आपको आप कह लें स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हॉस्पिटल, मस्जिद, इन जो प्रीमिसेस के डोमेन में थोड़ा सा डिस्टेंस हो, बिल्कुल सर पे ना हो लेकिन बिल्कुल दूर भी ना हो, और बिल्कुल सामने तो बिल्कुल ना हो, यानी बिल्कुल सराउंडिंग में तो ना आता हो। इसका आपको नेगेटिव इफेक्ट ये मिलेगा कि हर वक्त आपके घर के आसपास सराउंडिंग में रश रहेगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो लोकेशन चूजिंग में मैटर करता है लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से वो ये है कि आपका जो प्लॉट आप चूज कर रहे हैं उसकी एलिवेशन कैसी है, यानी उस प्लॉट की overall elevation comparison to the rest of the block या रेस्ट ऑफ द प्लॉट, ज़मीन की एलिवेशन कैसी है, ये बहुत मैटर करता है। कंस्ट्रक्शन में भी आपको फेवर करेगा कि आपके प्लॉट में कंस्ट्रक्शन में पैसे कम खर्च होंगे, जो राफ्ट है वो विदाउट एनी एक्स्ट्रा कॉस्ट आपकी बिल्ट हो जाएगी, तो आपको उसमें कंस्ट्रक्शन में फिजिबिलिटी मिलती है अगर कटिंग वाली हाइट वाली एलिवेटेड लैंड है तो। सेकंड ऑप्शन जो है कि मेक श्योर करें कि आपके प्लॉट में दो चीज़ें मस्ट हों। वो दो चीज़ें जो है वो ये है कि वेंटिलेशन और एक एलिवेशन। ये जो मैंने पहली बात एक्सप्लेन की एलिवेशन, वो तो आपको क्लियरली समझ आ रही होगी कि कोई प्लॉट फिलिंग वाला ना हो, हमेशा एलिवेटेड हो, हाइट वाली जगह पे हो और अच्छी जगह पे हो। दूसरी है वेंटिलेशन। वेंटिलेशन के लिए जो दो सबसे अच्छे ऑप्शन है कि आपका plot either it should be park face और it should be corner.
इन दो ऑप्शन के अलावा किसी तीसरे ऑप्शन को कंसिडर ना करें। तीसरा ऑप्शन ये बन सकता है, वो कॉर्नर ही काउंट होता है कि फ्रंट और बैक ओपन, यानी एक प्लॉट है, सिंगल स्ट्रीट है, आगे पीछे साइड पे घर नहीं है, आगे वाली साइड पे भी घर नहीं है, तो आप फ्रंट और बैक ओपन प्लॉट ले सकते हैं, वो भी कॉर्नर कैटेगरी में आता है। तो ये ऑप्शन कंसिडर मस्ट करें, इसको लाजमी चूज करें अगर आपने प्लॉट को मेंटेन करना है फॉर एंड यूजर या लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आता है दूसरी तरह के लोग जिन्होंने प्लॉट को लिया जस्ट टू मल्टीप्लिकेशन फैक्टर के लिए कि आज प्लॉट लिया चालीस लाख का, कल को तीन चार साल बाद, पाँच साल बाद ऐसी लोकेशन चूज करें वो प्लॉट जो है वो दो सौ तीन सौ गुना महंगा हो जाए, यानी कि उस प्लॉट की कीमत अस्सी लाख, एक करोड़ बीस लाख, एक करोड़ साठ लाख कुछ भी हो जाए। तो मेक श्योर करें कि आपका प्लॉट ऐसी जगह पे हो जिस पे मेन रोड से एक्सेस बनती हो, यानी मेन रोड के या तो नियरेस्ट हो या मेन रोड की एक्सेस या मेन रोड के ऊपर हो या नियरेस्ट हो या एक्सेस बहुत क्लोज हो। ऐसे प्लॉट हैं वो हॉट फेवरेट होते हैं रीसेल मार्केट के लिए। इसमें मैटर नहीं करता प्लॉट फिलिंग वाला है, डिप्रेशन वाला है, मैटर नहीं करता कि प्लॉट के आसपास कितना रश है, प्राइवेसी कंसर्न्स क्या हैं, मैटर नहीं करता। तो दो बातें मैं रिपीट करता हूँ। नंबर वन, अगर आप लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं तो मेक श्योर करें कि आपके प्लॉट के आसपास कोई हाई राइज बिल्डिंग ना हो, प्राइवेसी कंसर्न्स का इशू ना हो और स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हॉस्पिटल से थोड़ा सा दूर हो। और नंबर थ्री कि आपका पार्क फेस या कॉर्नर मस्ट है अगर आपने घर बना के रहना है तो। अगर आपने घर बना के नहीं रहना, सिर्फ प्लॉट को सेल करना है, तो मेक श्योर करें कि आपका प्लॉट मेन रोड से पास हो या मेन रोड से ऊपर हो या आसपास कोई भी ऐसी लोकेशन हो जो हर बंदे के लिए ईज ऑफ एक्सेस देती हो कि आप बड़ा ईजिली वहाँ तक एक्सेस कर सकें। तो वो प्लॉट जो है रीसेल में बहुत अच्छा फैक्टर होता है, मल्टीप्लिकेशन फैक्टर आता है, बड़ा अच्छे अच्छा बिकते हैं, आसानी से बिकते हैं। तो इस चीज़ को लाजमी कंसिडर करें। So viewers, this was it from today. अगर आप capital smart city, Lahore smart city booking वाले कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।